हम किले की तरफ एंटर करेंगे और इनको बाय बाय कहेंगे। दोस्तों बाय बाय। अंदर से तो यार आते ही हमारा आ गया एंट्री गेट, ठीक है, ये आ गई लॉबी इनकी, बालूका स्टोन था ये, ठीक है, ये इधर से नहीं भाई साहब, इम्पोर्टेड है सारा ये सामान। जहाँ पना हाजिर हो। Hey guys, welcome back to our channel. तो हम इस वीडियो को पार्ट 2 लेकर आ चुके हैं। तो इस समय हम एंटर कर चुके हैं हमारा जो reasi का मेन फोर्ट है ना, bhimgarh fort, जो हमारी मेन डेस्टिनेशन थी। तो वीडियो लंबी ना इसलिए मैं दो पार्ट बना चुका हूँ। तो हम ये देखो, आप देख रहे हो मेन गेट है bhimgarh fort का जो reasi में है। तो एंटर कर चुके हैं। हम चलते हैं हम धीरे धीरे अंदर की तरफ, तो देखते हैं क्या क्या एक्सप्लोर होता है, क्या क्या कुछ नया मिलता है हम देखने के लिए। नया ही मिलेगा सब, क्योंकि फर्स्ट टाइम आए हम reasi में इस किले में। तो चलते हैं आगे की तरफ और आपको मिलते हैं अंदर जाके। तो दोस्तों reasi के जो मेन किला था ना, bhimgarh fort, पहुंच गए। जैसे ही पहुंचे, रास्ता थोड़ा ख़राब था, दिक्कत लगी, पर आ गए हम। अच्छा किला, दरअसल यही वो किला है जो भीमदेव रस्याल जी ने बनाया था। दोस्तों रस्याल सुन के कुछ लगा है, रस्याल reasi रस्याल, हाँ सही पकड़ रहे हो। ये उनका नाम था ना भीमदेव रस्याल, उसी के नाम से ये reasi वर्ड पड़ा हुआ है। जो उस डिस्ट्रिक्ट का नाम है ना reasi, रस्याल से reasi reasi चल के उनका reasi नाम पड़ा हुआ है। बाद में जाके ऋषिपाल राणा जी ने इसको रिकंस्ट्रक्ट किया था, पत्थर का चुनवाया था। पहले पत्थर का तो नहीं था ना, बहुत देर पहले बनवाया था भीमदेव रस्याल जी ने। सीढ़ियाँ <laughs> चढ़े जा रहे हैं, चढ़े जा रहे हैं। दरअसल ये मत सोचो ये प्लेन में नहीं है, ये किला ऊंचाई पर बना हुआ है। लगभग 150 मीटर की ऊंचाई पर है ये जो किला बना हुआ है ना। रास्ता बना हुआ बहुत अच्छा रास्ता और आनंद आ रहा है पूरे जाने का, हरियाली है चारों तरफ। तो ऊंचाई पर इसलिए बना गया है, एक तो किला है ऊंचाई पर ही होगा तो दिखेगा ना सबको कि किला कहाँ पर बना हुआ है। तो <laughs> और मेन पता क्या है, ये किला क्यों बना था, एक रीज़न था, एक काम करता था शेल्टर का ड्यूरिंग इमरजेंसी। दरअसल होता क्या था, जब भी कोई युद्ध होता था, कोई लड़ाई होती थी, जो महाराजे राजा महाराज होते थे ना, जैसे गुलाब सिंह हो गए, रणवीर सिंह हो गए, प्रताप सिंह हो गए, हरि सिंह हो गए, वो राजा और उनकी फैमिली जब भी कुछ युद्ध होता था इमरजेंसी में एक शेल्टर लेने के लिए ये किला उनके काम आता था। और इसी किले को वो अपना आर्मरी के लिए भी इस्तेमाल करते थे और ट्रेजरी के लिए भी। तो दोस्तों reasi किले के अंदर एंटर कर रहे थे, ये हमारे भाई बहन सारे छोटे बड़े सारे वक्त साथ हैं, ये अंदर से होके आ रहे थे। अब हम हमसे पूछेंगे कैसा किला है, अच्छा है, कुछ देखने को मिला, कुछ जानते हो किसने बनाया था?
अच्छा है। हाँ। ये
राजा जी ने।
हाँ।
राजा जी ने बनाया था ना, मेरे को ही पता है, ठीक है। अच्छा किला इन्होंने कह दिया, तो हम सब इनसे मिले, बहुत अच्छा लगा इनसे मिलके। हम किले की तरफ एंटर करेंगे और इनको बाय बाय कहेंगे। दोस्तों bye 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 bye. तो ये दोस्त हमारे जा रहे हैं बाय बाय करते हुए। फाइनली हम सारा 150 मीटर का कवर करके ये एंट्री गेट है किले का, ठीक है। भीमदेव रस्याल जी का जो किला है ना, reasi Fort, जिसको bhimgarh fort से नाम से जाना जाता है, तो पहुंच चुके हैं। लगभग तकरीबन 50 मीटर की दीवार है ये, ठीक है। जो एंट्री गेट है, एक तो मेन था ना वो जो दरवाजा होता है, मेन एंट्री गेट यही है, और बिल्कुल दोस्तों अच्छे से बनाया गया है। और मैंने ये सुना है जो पत्थर है ना, मैं देखना चाहूंगा, मैंने तो सुना था कि बालूका स्टोन था ये, ठीक है। ये इधर से नहीं भाई साहब, इम्पोर्टेड है सारा ये सामान, ठीक है। बालूका स्टोन से तैयार किया गया है, जो 50 मीटर की दीवार बनी गई है ना, और ऐरा गैरा तो अंदर आ नहीं सकेगा, और उन्होंने बनाया किला तो अच्छे से बनाया होगा। अब अंदर से देखेंगे किला किस तरह से है, तो आइए मेरे साथ, आपको अच्छे से किले को दिखाएंगे, आ जाओ। अंदर से तो यार आते ही हमारा आ गया एंट्री गेट, ठीक है। ये आ गई लॉबी इनकी, ठीक है। ऊपर से खुला मैदान है, जहाँ पना हाजिर हो। <laughs> तो कुछ अच्छी ऐसी फीलिंग आती है मेरे को भी जब मैं आता हूँ ना पुराने हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स पे, तो ऐसे लगता है कि यार कभी ना कभी मैं भी सिपाही रहा होगा, कभी ना किसी न किसी किले का, तभी इतना प्यार है मुझे। तो एक और प्रवेश है स्थान, और मैंने सुना या पढ़ा भी था कि इस किला में ना माता काली जी की और हनुमान जी की मूर्ति है, तो आज मैं देख ले रहा हूँ। चलिए, मूर्ति थी, हमें कई बार एग्जाम्स में जी कैसे भी पूछ लेता था यार, <laughs> बड़ा भी हुआ हमने, ठीक है। तो ये रहे हमारे हनुमान जी की और काली माँ जी की मूर्ति। नमन है ने, कसम से कह रहा हूँ मैं, फीलिंग पता कैसे आ रही है कि मैं पता नहीं कोई 17वीं या 18वीं शताब्दी में आ चुका हूँ। इसको देख के इतना अच्छा लग रहा है कि मन तो कर रहा है कोई ना एक मूवी शूट हो जाती है, इतनी अच्छी इसका व्यू है इस किले का, बहुत ही अच्छा व्यू है इस किले का, ठीक है। घूम घूम के शायद ख़त्म ना हो, चलेंगे हम, घूमते रहेंगे, देखते रहेंगे कहाँ तक जाएगा। तो ये रास्ता देख रहे हो, तो ये सीढ़ियाँ उस समय से बनी हुई है जब वो रहा करते थे, क्योंकि ऊपर नीचे तो वो भी जाया करते थे। और सीढ़ियों की हाइट देख रहे हो, कोई मेजरमेंट नहीं थी उस समय, क्योंकि इतनी इंजीनियरिंग स्ट्रॉन्ग थी भी कुछ जगह पर नहीं थी। एक ही हाइट लगभग इतनी है और अगले की हाइट थी, मतलब कि एक इंजीनियरिंग टेक्नीशियन की तरफ से नहीं, बट हाँ फिर भी उन्होंने बनाया है जैसा ही बना हुआ है। और सीढ़ियाँ बनी हैं ऊपर नीचे जाने के लिए।
और अच्छी है। <laughs> और देखो सबसे मेन बात पता क्या है, ना जाने कब बनी होंगी, आज से 100, 200, 250, 300 साल पहले बनी होंगी और आज भी काम कर रही हैं। आज की तारीख में हम बनाते हैं ना, 15 साल के बाद रिपेयरिंग आ जाती है उसको ख़त्म करने के लिए, आज भी काम कर रही हैं। ये सीमेंट नहीं यूज़ होता था उस समय, उस समय चूना यूज़ होता था और चूने की जो एज होती थी ना बहुत ही ज़्यादा होती थी। तो दोस्तों किले को हम देख सकते, दोस्तों एक दरअसल बात ये थी कि जब हमारे जम्मू कश्मीर के राजा गुलाब सिंह जी थे आए थे ना, तो जब उनका राज हो गया था, उनके J&K में पूरी हुकूमत थी उनकी, तो उन्होंने इसके लिए क्या काम भी एक बार उन्होंने भी शुरू करवाया था। 1817 में, सन 1817 में गुलाब सिंह जी ने इसका रिकंस्ट्रक्शन करवाई थी इस किले की, कि हम दोबारा इस किले को रिकंस्ट्रक्ट करेंगे, क्योंकि किला अच्छा था, माता रानी का मंदिर भी था अंदर, और इस समय ना बिल्कुल सुनसान है, अंदर कोई नहीं है। सन 1817 में उन्होंने काम लगवाया था इस किले का दोबारा से तैयार करने के लिए, बहुत ही बड़ा है। और 1841 1841 में जाके इसका किले का काम खत्म हुआ था। मैं आराम करना चाहूँगा थोड़ी देर के लिए, तो आपसे हिस्ट्री डिस्कस करते रहेंगे। 1841 में काम खत्म हुआ, उनके बाद उनके आगे जो वंशज था रणवीर सिंह जी, प्रताप सिंह जी, हरि सिंह जी, वो आए, उन्होंने भी अपना स्टे किया। और मैंने आपको बताया ना, एमरजेंसी में वो एक शेल्टर का काम लेते इस किले का, क्योंकि कोई आ ना सके। और उनका मेन आर्मरी, ट्रेजरी इसी किले में काम होता था। आर्मी इन the sense कि हथियार रखने का एक जगह, गुप्त खान, जिसको हथियार पर रखना है वो इसी जगह पर रखे जाते थे। ट्रेजरी जहाँ पर पैसा रखना है वो भी इसी रास्ते पर रखा जाता था। आफ्टर रणवीर सिंह, गुलाब सिंह, प्रताप सिंह जी, जब हरि सिंह जी का टाइम था ना, उस समय ब्रिटिश थोड़ा अपनी पावर के साथ थे, ब्रिटिश एम्पायर। तो उन्होंने क्या किया, आर्मी को उधर से ख़त्म कर दिया इस किले से, कि जो हथियार वाला काम वो बिल्कुल ही ख़त्म कर दिया, और ट्रेजरी को ना इधर से शिफ्ट करके जम्मू में ले गए थे। और उन्हें उनके ऊपर हुकूमत आ चुकी थी ब्रिटिश की, तो भाई सब सुनना पड़ता था। पर ठीक है, ट्रेजरी चले गई जम्मू, आर्मरी कर दी ख़त्म। तो इस किले की ना खूबसूरती मेरे को बहुत अच्छी लग रही है। मैं बहुत सारे किले में फिरा हूँ, बट इस किले को देख के घूम के मेरे को कुछ अच्छा फील लग रहा है, क्योंकि इसका एरिया काफ़ी अच्छा है, वास्ट एम्पायर जिसको कह सकते हैं ना, काफ़ी फैला हुआ है। ये नहीं कि आप शुरू किए किले का दीवारें देखी और किला ख़त्म, वो नहीं है, काफ़ी है। जैसे आप मूवीज़ में देखते थे ना, बाहुबली मूवी हो गई पुरानी, कोई भी किंगडम टाइप मूवीज़ आ गई थी, उसमें घूम घूम के घूम घूम के थकते नहीं थे, उस वही हाल हमारा हो रहा है। सच कहूँ मेरे को रास्ता नहीं वापस जाने का मालूम कहाँ से हम आए हैं और कहाँ से जाके निकलेंगे, लेकिन फिर भी हम घूम रहे हैं अकेले और कोई नहीं मिल रहा हम इस किला में। लोग आए थे चले गए, छोटे छोटे बच्चे मिले हमें, वो घूमने आए थे चले गए। तो दीवारें अच्छी हैं और साथ में जो मंदिर बना हुआ है हनुमान जी का, उस समय का मंदिर बना हुआ है। और आप उस स्थल की कृति देख सकते हो, मंदिर की जो स्थापना है ना, स्तूपा, वो बिल्कुल वही है जो आज की तारीख हम सुनते हैं मंदिर ऐसे हुआ करते थे। पुराना है, आज से लगभग 200 से 250 साल पुराना तो ये होगा ही।
हाँ बिल्कुल होगा ही ये, जिस तरह से इसके पत्थर लग रहे हैं, ये ईंटें नहीं है, पत्थर हैं ये, ईंटें नहीं है कि हम बोलेंगे 2-25 साल का ख़त्म हो गई। ये 200-250 साल पुराना मंदिर है। हनुमान जी की मूर्ति अंदर स्थापित है, अच्छा मंदिर है। जब कभी आओगे ना इस किला में घूमने तो अच्छे से घूमना, काफ़ी अच्छा कुछ खोजने के लिए। साथियों ये एक रास्ता है, पता नहीं कहाँ जा रहा है, कोशिश कर रहे हैं हम जाने की, देखते हैं अब जाता कहाँ पर है, क्योंकि बिल्कुल ही अंधेरा है अंदर की तरफ। थोड़ा संभल कर आना पड़ेगा। घूम घूम के ना पसीने आ चुके हैं और शक्लें भी बुरी तरह पड़ चुकी हैं हमारी काली, ठीक है। और इधर छोटे छोटे कक्ष बहुत सारे हैं किले के अंदर। मैं तो आपसे कहूँगा जब कभी घूमने आओ कभी अकेले मत घूमना यार, किले की बहुत बड़ा एम्पायर है ये, छोटा नहीं है। कोई आपके साथ होना चाहिए ना, तो आप याद रखें कि हम कहाँ से आए हैं और कहाँ को जाना है। साथियों ये वो किला जो हम देख रहे हैं ना, रस्याल जी, भीमदेव रस्याल जी का बनाया हुआ है, ये टाइम टू टाइम रिकंस्ट्रक्ट होता रहा है। जब हमारे जम्मू कश्मीर के महाराजा गुलाब सिंह जी आए ना सन 1817 में, 1822 में तो उनका चलो हुआ, उससे पहले भी तो राजा वो थे एक टाइम के। तो 1817 में उन्होंने इस किले का काम शुरू किया, वो लगभग 1841, 1841, 1842 में जाके कंप्लीट हुआ था। तो माना जाता है कि जब उनका टाइम था गुलाब सिंह जी उनका, तो उनके बाद उनका आगे वंशज आया रणवीर सिंह जी, प्रताप सिंह जी, उन्होंने इधर अपना हुकूमत किया। और शेल्टर तो था ही, मैंने आपसे जैसे कहा कि ये एक शेल्टर का काम करता था। जैसे कोई भी लड़ाई हो चुकी तो जो उनकी फैमिली होगी कि राजा की और राजा हो गए, वो इधर रहेंगे, एक शेल्टर लेते थे इमरजेंसी के टाइम में।
तो उन्होंने धीरे धीरे क्या किया, अपना एक आर्मरी और ट्रेजरी का जो उनका टाइम एक जगह होती थी ना, लोकेशन, वो उन्होंने इसी किले को स्थापित कर दी, reasi डिस्ट्रिक्ट किले को। जैसे उनका हथियार रखने कोई भी स्थान है वो इस किले में रखा जाएगा। ट्रेजरी मीन्स की जो पैसा रखना होता था ना, धन दौलत जो भी था, इसी किला में। तो चलते चलते टाइम टू टाइम जब ब्रिटिश का एम्पायर का थोड़ा राज ज़्यादा था, उस समय जो हमारे महाराज थे वो हरि सिंह जी थे। तो अंग्रेज़ों ने उन पर थोड़ा सा अपना ऑर्डर डाला, थोड़ी सी हुकूमत डाल के क्या किया, आर्मरी वाला तो ख़त्म कर दिया, जो हथियार वाला काम था वो तो ख़त्म करवा दिया, वो जो ट्रेजरी थी वो जम्मू में शिफ्ट करवा दी। तो जब गुलाब सिंह जी का टाइम था ना, तो इस किले की जो सुपरविजन थी ना, जो सुपरवाइजर जिसे कहा जाएगा, वो काम था, वो मेन जो काम था ना, वो था जनरल जोरावर सिंह जी का। और इसीलिए इस किले को जो मेन रक्षक जिसे कहा जाता है वो जनरल जोरावर सिंह जी को कहा जाता है। जोरावर सिंह जी तो आप जानते होंगे, डोगरा एक जनरल रहे हैं भाई साहब, वही हैं जिन्होंने लद्दाख से चाइनीज़ को भगाया था। जब लद्दाख पे चाइना वालों ने हमला कर दिया था, बिल्कुल ऑक्यूपाई कर चुके थे ना, वो जनरल जोरावर सिंह जी थे जिन्होंने उनको वापस भगाया था चाइनीज़ को लद्दाख से। तो उनका नाम रहना तो ज़रूरी है। और इस किले के मेन रक्षक वही हैं, जनरल जोरावर सिंह जी। और इस किले की जो खासियत है ना, हमें कुछ ये लगी कि काफ़ी एम्पायर बड़ा है, छोटा नहीं है। आप घूमोगे ना भूल जाओगे रास्ता, ठीक है, पर किला छोटा नहीं है। अखनूर किला भी मैंने देखा, बट उसकी हम इतना लैंड ख़त्म हो चुका है, वो काफ़ी बड़ा था वो भी, बट इस किले के जो एरिया है ना काफ़ी बड़ा है, अच्छा किला है। तो घूम चुके हैं हम इसमें और देखेंगे अंदर काली माता जी का मंदिर भी है, हनुमान जी का मंदिर भी है, अच्छा किला था। तो अब चलते हैं हम धीरे धीरे कहीं और बढ़ते हैं। तो इसी के साथ अब हम करते हैं अपने इस आज के टूर का, एक अपने आज के ब्लॉग का एंड। और reasi के हमारे दो पार्ट थे, दोनों कंप्लीट कर चुके हैं। एक रह चुका हमारा अंजी घाट ब्रिज, वो मेरा मन तो था पर नहीं जा पाएंगे क्योंकि समय नहीं है और इधर से तकरीबन दूर है वो, फिर कभी हम जरूर जाएंगे। तो इसी के साथ आप हमें इजाज़त दें और हम चलते और मिलेंगे आपसे किसी और ऐतिहासिक स्थान में, कुछ और खोजेंगे, किसी और के लिए रिसर्च करेंगे, उसे शेयर करेंगे। तो तब तक के लिए गुड बाय, हम मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में।